हलो अबरिवन बलकम बैक टू माई यूटूब चैनल हर्ट्स के जड़ जैसे की गाईस सभी को पता है लियो मुवी की टीम बैक टू बै काफी तगड़ अनौसमेंट कर चुकी है यानि की कल ऑफिशल सेकेंड सिंगल आने वाला है सौंग आने वाला और काफी जल्दी इसका ओफिशल ट्रेलर आने वाला है और गाईस अफ्टनून में इसके ट्रेलर के बार में मैंने आप लोगों के साथ एक वीडियो शेयर किया था तो जहां पर मैंने एक चीज बोली थी कि गाईस जैसे ही ट्रेलर के कुछ सीन का अपडेट मेरे पास आने वाला है तो गाईस सतलक की बेच जती सी हो जाएगी इतना बाफ लेवल अपडेट निकल करा अगर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा तो आप खुद भाई पूरी थंडी होने वाली है अब गाईस वो ट्रेलर से रिलेटबल क्या अपडेट है लिकिन जान लेते लिकिन वीडियो स्टार आप लोगों को बता देता हूं लियू का जो ट्रेलर आप लोगों को अनौंस्मेंट जो होने वाला है 4th of October को होने वाला है या कि next month के first week में होने वाला है और उसी के सासा जो ट्रेलर जो देखने को मिलेगा 5th of October को देखने को मिलेगा ऐसी अपडेट मेरे पास sources की तरफ से निकल कर आई है और ऐसा भी कहा जा रहा है कि यह ट्रेलर नहीं होने वाला बाप लेवल ट्रेलर होने वाला है और गाइस अब बात कर लेते हैं लियों के ट्रेलर के सीन के बारे में तो अपडेट इसा निकल कर आ रहा है जब ट्रेलर जो भी रहेगा ड़ाई से तीन मिट का जो ऑफिशल ड्यूरिशन रहेगा तो वहां पर एक सीन अपन लोगों को ऐसा देखने को मिलेगा जह श्मीर का होने वाला है चन्ने का या हैदरबाद का कहां का होने वाला एड़ों लेकिन आसा अपडेट निकल कर आया है भाई तीन चार शोट अपने लकड भगगे के साथ दिखाई देने वाले हैं अर्जुन एग हारोल दास और एंटोनी दास के साथ फाइटिंग सीक्वे होने वाली जो कि ruthless होने वाली है यानि कि कुरूरता आपको इतनी देखने को मिलेगी इतनी देखने को मिलेगी कि आपकी शोल घवरा जाएगी कि एतना आक्शन मेकिंग डिरेक्टर लुकिस कनगरास सर ने कैसे कर लिया यार मेबी इस चीज को लेके शॉक दू बाकि देखते हैं फिप्ट अफ अक्तूबर को ट्रेलर आने वाला है काफी सारे डाउट किलियर होने वाले हैं ओफिशल अनौंसमेंट होने वाला कल वेड सॉंग आन बारे में ब्लड बात के बारे में action sequence के बारे में comment section में जरू बताईएगा वीडियो को अगर आपने like के like कर दीजेगा शैनी के तो check कर दीजेगा चैनल को subscribe भी कर लीजेगा जिससे कि आपका भाई inspired और motivate होता चलिए मिलता है नेक्स वीडियो में फिर सेखने update के साथ तब के लिए जय हिंग जय भारत